सर्दियों में बाजार में हरी पत्तेदार सब्जियों की विविधता देखने को मिलती है। इनमें से एक खास सब्जी बथुआ है। यह सब्जी सर्दी के मौसम में लोकप्रिय है और इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। बथुआ विटामिन ए, पोटेशियम और कैल्शियम से भरपूर होता है, जो शरीर को मजबूत बनाता है और स्वास्थ्य संबंधित कई समस्याओं से बचाव करता है। इसके सेवन से त्वचा भी निखरती है और खूबसूरती में भी चमक आती है। लखनऊ के जीएमयू की चीफ डाइटिशियन डॉक्टर सुनीता सक्सेना ने बताया कि अभी सर्दियों का समय चल रहा है और इस मौसम में पालक, बथुआ जैसी हरी सब्जियां खानी चाहिए।
सर्दियों का मौसम होता है और इस मौसम की जो सब्जियाँ होती हैं, हरी सब्जियाँ, तो कहते हैं कि इनके अंदर भरपूर मात्रा में पौष्टिक तत्व होते हैं। तो अगर आप इनका हम इस्तेमाल करें तो काफ़ी सारे पोषक तत्व जैसे कि आयरन है, फोलेट है, कैल्शियम है और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट रिच होते हैं। तो अगर इन इस मौसम में इन सब्जियों का इस्तेमाल करें तो शरीर को बहुत सारे पोषक तत्व मिल सकते हैं, जिससे काफ़ी कुछ इम्यूनिटी बॉडी की बूस्टअप हो सकती है। देखिए जैसे कि अभी winter का मौसम है या गर्मियों का भी मौसम है तो इसमें जैसे कि पत्तेदार सब्जियाँ कहिए, ख़ास तौर से कॉमन ग्रुप पत्तेदार सब्जियाँ, जिनके अंदर पालक है, सरसों है, मेथी है, बथुआ है, चौलाई है, तो ये जो सब्जियाँ हैं तो इनके अंदर आयरन की मात्रा बहुत अधिक होती है, कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट रिच होते हैं कि सेलेनियम है, कैल्शियम है, विटामिन सी है इनके अंदर, जो कि हमारी बॉडी को इम्यूनिटी प्रदान करते हैं और जब इम्यूनिटी बॉडी के अंदर अच्छे से होगी तो हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो अगर हम डेली इनका इस्तेमाल किसी न किसी रूप में 100 ग्राम पत्तेदार सब्जियों का अगर इस्तेमाल करें तो पोषक तत्व काफ़ी मात्रा में मिल जाते हैं। सबसे पहली चीज़ तो जो हमारी बॉडी को जो इम्यूनिटी जो प्रदान करते हैं वो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, मतलब बीमारियों से बचाते हैं। जैसे विटामिन सी है, विटामिन सी, सेलेनियम और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, कैल्शियम इनके अंदर होता है और आयरन उनके अंदर होता है। तो क्योंकि ज़्यादातर आयरन, कैल्शियम, विटामिन डी इन सब चीज़ों की कमी ही ज़्यादातर लोगों में देखी जाती है, बच्चों के अंदर कैल्शियम और आयरन की। तो इन बीमारियों से, मतलब बीमारियों से क्या, इन पोषक तत्वों को अगर उन्हें मिलेगा तो वो भरपूर मात्रा में उनके अंदर खून की कमी नहीं होगी, हड्डियाँ मजबूत रहेंगी और उनके अंदर आ, जो है इम्यूनिटी बरकरार रहेगी, जिससे वो बीमारियों से बचे रहेंगे और साथ में सर्दियों से भी बचे रहेंगे।